स्टाप्लस के पॉपुलर शो तू सूरज में सांच पियाजी के आने वाल एपिसोड में व्यूवर्स देखने वाले हैं कि उमा शंकर किस तरह से अपनी गल्तियों से सबक लेते हुए उन्हें सुदारने के लिए पायल और वेद की करवाने वाले हैं शादी जैसा कि अब तक हमने शो में देखा है कि किस तरह से अदित्या ने कनक और पायल को ब्रॉथल में बेज दिया था जिसके बाद उमा शंकर किस तरह से दोनों को बचा कर बाहर निकाल लाते हैं और इसी के साथ अदित्या का भी असली चेहरा उमा शंकर के सामने आ जाता है उमा शंकर को ये पता चल जाता है कि किस तरह से अधित्या ने कनक को और साथ ही पायल को ब्रॉथल में बेज दिया था लेकिन फिर उमा शंकर को ये भी पता चलता है कि पायल और वेद एक दूसरे से काफी साधा प्यार करते हैं लेकिन दोनों को एक दुसरे के बारे में सोचते हुए एक दुसरे से अलग रहना पड़ता था। अब इसी को ध्यान में रखते हुए उमाशंकर हसी खुशी से पायल और वेद को एक करने वाले हैं। क्योंकि बहुत ही जल्द उमाशंकर हम देखेंगे कि किस तरह से पायल और वेद की शादी करवा देंगे। लेकिन ये जानना वाके दिल्चस्प होगा कि क्या मासी, वेद और पायल की शादी करवाने के लिए राजी होंगी या नहीं। आपको क्या लगता है शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में और टीवी से जुड़ी तमाम ऐसे चटपड़ी खबरों के लिए सब्सक्राब करें हमारा चैनल टीवी प्राइम टाइम।